So hello guys, welcome back to another video. मैं हूं आपका दोस्त रुपेश और आप सभी का स्वागत करते हैं आप ही के अपने इस चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो का topic है whatsapp backup google drive. जी हाँ दोस्तों, whatsapp chat का जो backup है वो जो है आप google drive में प्रॉपर तरीके से कैसे जो है वो ले सकते हैं, इसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जब भी आप अपने whatsapp का backup लें तो एक प्रॉपर वे से लें। अगर आप प्रॉपर वे से backup नहीं लेते हैं तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ जो है वो हो सकती है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप whatsapp chat का backup जो है वो प्रॉपर तरीके से ले सकते हैं। तो बने रहिए दोस्तों इस वीडियो के साथ। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। Subscribe करने के लिए नीचे दिए गए रेड वाले subscribe बटन को दबाकर साइड में जो बेल आइकन है उसे आप प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले नए नए वीडियोस का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलता रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज़, यहाँ पर अगर प्रॉपर वे से आपको backup लेना है तो आपको क्या करना होगा, तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको चले जाना है whatsapp में। whatsapp में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप राइट साइड में ऊपर तीन डॉट देख रहे हैं, आपको बस यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको चले जाना है सेटिंग ऑप्शन में। जी हाँ दोस्तों, सेटिंग ऑप्शन में आने के बाद आप नीचे देख सकते हैं अकाउंट के नीचे दिया गया है चैट्स, चैट्स पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको आ जाना है यहाँ पर नीचे चैट backup में। तो आप चैट backup पे क्लिक करेंगे और चैट backup पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आप ध्यान से देखिए दोस्तों। यहाँ पर जो है आपको पहले तो लास्ट backup जब भी आपने लिया होगा यहाँ पर पूरा डिटेल शो करता है लास्ट backup आपने कब लिया था, और यहाँ पर backup बटन है तो उसका क्या इस्तेमाल है वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर google drive सेटिंग लिखा हुआ है। तो google drive सेटिंग में आपको नीचे आना है जो कि है backup टू google drive, जो कि नेवर लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर नेवर लिखा हुआ है, लेकिन आप चेक कर ले आपके इसमें नेवर नहीं होगा, आपके उसमें शायद वीकली या मंथली या कुछ भी हो सकता है। तो आपको मैं प्रॉपर वे बताऊंगा कैसे करना है, कब करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर पहला तो ऑप्शन नेवर है। नेवर का मतलब ये कभी backup नहीं लेगा। अगर आप नहीं चाहते कि backup लेना है तो आप इसे नेवर पे रख सकते हैं। दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों only when I tap backup. जी हाँ दोस्तों, only when I tap backup पे क्लिक करोगे तो इससे होगा कि जब भी आप अपना backup लेना चाहोगे तो आपको खुद को जो है backup बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और नीचे जो दिया है वो है डेली। अब इससे क्या होगा कि जो whatsapp का backup है वो डेली के डेली जाएगा आपके google drive पर, लेकिन ये whatsapp backup आपको डेली जाएगा दोस्तों। ठीक है, और, और उसके बाद जो चौथे नंबर वाला ऑप्शन है वो है वीकली। तो यहाँ पर आपको वीकली आपका backup जाने वाला है और लास्ट ऑप्शन है मंथली।
तो अब हमें क्या सेटिंग रखनी चाहिए? देखिए दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपका हर backup, हर चैट backup या फिर जो भी आपने आज तक चैट किया है वो हर backup जो है आपको मिले, तो आप इसे डेली रख सकते हैं या फिर मंथली या फिर वीकली रख सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जब आपको लगे कि backup लेना है तब आपको क्लिक करना है, तो आप ओनली when I backup पे क्लिक करिए। अब मेरी बात समझ पा रहे होंगे, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम ना चाहते हुए भी ऐसे backup हमारे हो सकता है whatsapp पर चले जाए जो बाद में आपको दिक्कत दे सकते हैं। तो ऐसे में आपको मैं बताऊंगा कि ओनली when I backup पे ही रखें, और जब भी आपको वो backup लेना हो तो पहले ऐसे मैसेजेस जो भी आपको लगता है कि backup नहीं होना चाहिए वो आप डिलीट कर दीजिए। मेरी बात समझ में आ रही होगी और आप समझदार भी होंगे, तो आप समझ गए होंगे कि कैसे जो है मैं आपको जो बात बता रहा हूँ वो आप समझ रहे होंगे कि अगर आपके कोई भी ऐसे चैट्स हैं जो आप चाहते हैं कि कोई दूसरा ना पढ़े या फिर कभी भी किसी की नज़र में ना आए, तो आप इस पर सिलेक्ट करें when I tap backup. ठीक है दोस्तों, तो ये समझ में आ गया। तो मैं कर लेता हूँ ओनली when I backup, यानी जब मैं क्लिक करूँगा तभी। उसके बाद आपको यहाँ पर पूछेगा कि जिस भी ईमेल आईडी पर, मतलब आपकी जो ईमेल आईडी है वो google drive से लिंक होती है, तो आपकी जो भी ईमेल आईडी लिंक है आपके google drive से उसे आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर भी ध्यान रखिए दोस्तों कि ऐसी ईमेल आईडी जिसके की पासवर्ड या फिर कोई भी जो पासवर्ड है किसी को पता ना हो, ऐसी ईमेल आईडी या फिर आप खुद ही यूज़ करते होंगे तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपने किसी और को भी पासवर्ड बता रखा है या फिर वो कोई भी यूज़ करता है तो ऐसे में आप ईमेल आईडी वो यूज़ ना करें। तो आपको अदर लेना है तो आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करके अपनी आईडी डाल के अदर backup आपकी ईमेल आईडी में डाल सकते हैं। तो ये तो मेरी ईमेल आईडी है, मैं तो यहाँ पर क्लिक कर दूँगा तो मेरी सिलेक्ट हो गई है। और उसके बाद जो है आपको backup जो लेना है वो कैसे लेना है, यानी कौन सा जो है नेटवर्क आप यूज़ करने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पर backup ओवर वाईफाई और backup ओवर वाईफाई और सेलुलर। वाईफाई का मतलब है जब तक आप वाईफाई में नहीं आओगे तब तक आपका backup नहीं होगा। जब आपको वाईफाई मिल जाएगा तो आप backup कर सकते हैं। और ये सही भी है क्योंकि जो आपका backup है वो अगर बहुत ज़्यादा डेटा यूज़ करने वाला है तो ऐसे में आपका जो इंटरनेट डेटा है वो काफ़ी ज़्यादा ख़त्म हो जाएगा। तो आपके ऊपर है, अगर आप वाईफाई से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप वाईफाई, या फिर आप दोनों यूज़ करना चाहते हैं तो नीचे एक ऑप्शन है वाईफाई और सेलुलर, बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप दोनों तरीके से आप backup दे सकते हैं, जैसे कि वाईफाई भी मिलेगा तो भी, या फिर आप अपने सेलुलर नेटवर्क से देना चाहते हैं तो भी। और सबसे लास्ट ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पर इंक्लूड वीडियोस। तो यहाँ पे जैसे आप टिक कर दोगे तो ये वीडियो के साथ जो है आपका पूरा backup जाएगा। जैसे कि आपको लगता है कि आपके जो भी वीडियोस आपको भेजे जाते हैं या whatsapp पे जो भी वीडियोस आते हैं वो सारे backup भी हो जाए तो आप यहाँ पे इंक्लूड वीडियो करिए, लेकिन इसमें डेटा बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है तो ये आपके ऊपर है। तो मैं तो फ़िलहाल यहाँ पर इसे बंद कर देता हूँ। और फाइनली जब भी आपको backup लेना हो तो अभी आप देख सकते हो ऊपर में backup बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे, आपका इंटरनेट अगर शुरू है तो आपका backup जो है आपके google drive पर चले जाएगा। सो गाइज, इस तरह से जो है आप प्रॉपर वे से अगर backup लेते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, अदरवाइज़ आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत जाएगी। कई लोगों को तो पता भी नहीं है कि ऐसा backup जो है वो डेली चले जाता है या फिर मंथली या वीकली चले जाता है। सो गाइज़, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके भी बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि backup रिस्टोर के बारे में भी एक वीडियो बने तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।